नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Gyan The Knowledge में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मंगलवार के दिन राम भक्त हनुमान जी को पान चढ़ाने का रिवाज है। इस पान के साथ विशेष प्रार्थना भी की जाती है। मान्यता ये है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी को विशेष पान अर्पित करने से जीवन की हर समस्या का नाश होता है। दोस्तों, हनुमान जी को अष्ट सिद्धि प्राप्त है, यानी कि हनुमान जी को लक्ष्मी के आठों रूपों का आशीर्वाद है। ऐसे में अगर आप हनुमान जी को पान चढ़ाते हैं तो आप पर लक्ष्मी जी की कृपा होगी। राम भक्त हनुमान अगर खुश होंगे तो भगवान राम भी प्रसन्न होंगे। शास्त्रों के अनुसार भगवान राम विष्णु के ही अवतार हैं। ऐसे में आपको भगवान विष्णु का भी आशीर्वाद मिलेगा। शनि ने श्री हनुमान जी को वचन दिया था कि अगर कोई व्यक्ति हनुमान जी की पूजा करता है तो उस पर शनि की टेढ़ी दृष्टि नहीं होगी। अगर आप भी शनि की साढ़े अगर आप पर भी शनि की साढ़े सत्ती चल रही है या शनि कमज़ोर है तो मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा करें और उन्हें पान चढ़ाएं। अगर मंगल कमज़ोर है तो मंगलवार के दिन पान चढ़ाने से आपका मंगल ठीक हो सकता है। तो कैसे बनवाएं हनुमान जी के लिए विशेष पान, आइए जानते हैं। दोस्तों, इस पान में केवल कत्था, गुलकंद, सौंफ, खोपरे का बुरा और सुमन कतरी डलवाएं। दोस्तों, ये पान एकदम ताज़ा, मीठा और रसभरा होना चाहिए। और ध्यान रहे कि पान में चूना, तंबाकू और सुपारी नहीं डालनी है और ना ही तंबाकू वाले हाथों से इस पान को बनवाना है। तो पान बनवाने के पश्चात विधि विधान से पूजन करने के बाद भगवान हनुमान जी को प्रार्थना करें कि हे हनुमान जी, ये मीठा पान आपको अर्पण है और मेरे जीवन में भी मीठे पान की तरह ही मेरे जीवन में आप मिठास भर दीजिए। हनुमान जी को यदि ये बोलकर अर्पण किया जाए तो बजरंगबली तो बजरंगबली की कृपा से बहुत जल्दी आपकी हर समस्या दूर होगी। और इसके साथ ही भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की भी आपको विशेष कृपा, उनका विशेष आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों व परिवारजनों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।